यह जो धरम पत्नियां होती हैं ने पतियों से बहुत-बहुत बिचितर बिचितर बाते करती हैं बस तुम्हारे दो नेतर काफी नहीं थे जो तुमने यह तीसरा नेतर रख लिया बड़े-बड़े बिचितर बाते पूछने के लिए होता एक पत्नी ने पती से पूछ लिया क्यों जी इमानदारी से बताना तुम साधी के पहले ज़्यादा खुस थे कि अब ज़्यादा खुस हो अब यह तो पूछने वाली को पूछना ही नहीं था अब बोलने वाला विचारा क्या बोले अब बोल दे कि अभी खुस नहीं हूँ तो विचारा जूट बोल नहीं सकता प्रशन करने वाला कुछ भी प्रशन कर ले था उसको उसका तो मनोना चाहिए तुम शादी के पहले ज्यादा खुश दे की अब ज्यादा खुश हो पती विचारा मौन हो गया उसने का टेची ला दे मैं जाओँ में थोड़ा आफिस में आ जर्ण जल्दी काम है तुम तो मेरा उत्तरनी दे वगे है आज ती खुश हो के पूछ रही तुम मेरा उत्तरनी पती ने अटेची पकड़ी जाने लगा पतनी फिर बोली सुनो तो उत्तर तो देखे जाओ कि तुम साधी के पहले खुस थे जादा की साधी के बाद पती बोला तुम जब माई के जाओ तो तुमारे पापा से ये वाला प्रिश्न कर लेना बस और इससे ज्यादा कुछ नहीं बोलूगा तुम माई के जाओ जब पापा से तुमारे पिता जी से ये प्रिश्न कर लेना कि पापा तुम साधी के पेले खुस थे कि ये चंद्र गंटा इसके बाद पिता जी से पुछ ले तो पुछो ये बात कहाओ